नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Gs with Arun में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2018 के बारे में। उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ के पदों पर जो भर्ती निकाली गई थी 2018 में, उसके रिजल्ट के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। और देखिए दोस्तों, सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप लगातार मेरे साथ मेरे चैनल पर बने रहें। देखिए दोस्तों, घंटी को जरूर दबाएं। देखिए घंटी दबाने से क्या होगा, मेरी वीडियो का हर हर एक नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आप हर एक न्यूज़ सबसे पहले देख पाएंगे। देखिए दोस्तों, मेरे चैनल पर मिलती है आपको किसी भी भर्ती से जुड़ी संबंधित खबरें, सामान्य अध्ययन, सामान्य जीके और करंट अफेयर्स की महत्वपूर्ण वीडियो आपको मिल जाती हैं। तो चलिए दोस्तों, देखिए यहाँ पे बताया गया है, देख लेते हैं आज खबर क्या है। देखिए आज है 20 फरवरी और आज के न्यूज़पेपर की कटिंग है, जहां विभाग ने एक नोटिफिकेशन भी जारी किया है जिसमें बताया गया है जो कांस्टेबल भर्ती प्रक्रिया जो उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ पदों पर चल रही है उसकी जो मेरिट लिस्ट है बहुत जल्द जारी होने वाली है। तो देखिए कब तक ये जारी करेंगे, आज इसी के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। और देखिए सही और पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो देखते हैं दोस्तों, देखिए आज की नोटिफिकेशन जो है विभाग ने क्या बताया है इसमें। देखिए सबसे पहले दिया है कि माह के माह अंत में जारी होगी cut off लिस्ट और डेढ़ गुना अभ्यर्थियों को भेजा जाएगा बुलावा। देखिए वर्तमान में यानी कि फरवरी महीना चल रहा है तो फर बताया गया कि फरवरी के अंत तक जो है उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ वाली भर्ती की जो है मेरिट लिस्ट जारी कर दी जाएगी और जिसमें डेढ़ गुना अभ्यर्थियों को डीवी और पीएचटी के लिए बुलावा भेजा जाएगा। डेढ़ गुना का मतलब है, देखिए उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ पदों पर भर्ती निकली थी तो इसका डेढ़ गुना बुलाया जाएगा, यानी कि लगभग पिछहत्तर हजार, लगभग पिछहत्तर हजार अभ्यर्थियों को डीवी और पीएचटी के लिए बुलाया जाएगा। ये इसमें नोटिफिकेशन में विभाग ने खुलासा किया है। तो ध्यान रखना दोस्तों, यानी कि रिजल्ट आने के बाद यानी कि मेरिट जो है फरवरी के अंतिम सप्ताह तक मेरिट इसकी लग जाएगी और पिछहत्तर हजार व्यक्तियों को या अभ्यर्थियों को जो है केवल डीवी और पीएचटी के लिए बुलाया जाएगा। आगे देखते हैं क्या है। देखिए अब दिया है कि पुलिस कांस्टेबल भर्ती 2018 के इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस पदों पर आयोजित परीक्षा का रिजल्ट जारी करने के बाद अब उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ कांस्टेबल के पदों पर पदों की प्रक्रिया ने स्पीड पकड़ ली है। बताया गया है कि लिखित परीक्षा की मार्कशीट तैयार कर ली गई है। जो इसकी परीक्षा हुई थी उसकी जो मार्कशीट है वो तैयार कर ली गई है और जल्द ही cut off लिस्ट जारी कर डॉक्यूमेंट परीक्षण व शारीरिक दक्षता परीक्षण के लिए अभ्यर्थियों को बुलावा भेजा जाएगा। पुलिस कांस्टेबल और देखिए इस भर्ती में यानी कि बताया गया कि जनवरी में हुई थी परीक्षा। आपको पता है कि जनवरी 27 और 28 जनवरी को इसकी जो है परीक्षा आयोजित कराई गई थी और जिसमें इकतीस हज़ार तीन सौ साठ सिविल पुलिस कांस्टेबल और अट्ठारह हज़ार दो सौ आठ पीएससी कांस्टेबल यानी कि कुल उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ पदों के लिए परीक्षा आयोजित कराई गई थी। और नवंबर में इसका विज्ञापन निकाला गया था। ये भर्ती के जो आवेदन हुए थे नवंबर में शुरू कर लिए गए थे। देखिए आगे क्या दिया है, फरवरी के अंतिम सप्ताह में इन पदों के लिए cut off लिस्ट भी जारी कर दी जाएगी। तो आपको ध्यान रखना, फरवरी के अंतिम सप्ताह तक जो है इसकी cut off लिस्ट जारी कर दी जाएगी। इसके तहत कुल पदों के डेढ़ गुना अभ्यर्थी को डॉक्यूमेंट परीक्षण व शारीरिक दक्षता परीक्षण के लिए बुलावा भेजा जाएगा। तो आपको ध्यान रखना कि यानी कि केवल पिछहत्तर हजार व्यक्तियों को, अभ्यर्थियों को इसके लिए डॉक्यूमेंट परीक्षण के लिए डीवीपीएसटी के लिए बुलाया जाएगा। बताया गया कि प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा कर अप्रैल के प्रथम सप्ताह में अंतिम रिजल्ट जारी करने की पूरी योजना है। यानी कि इस लिस्ट के बाद बताया गया है कि अप्रैल के पहले सप्ताह में या अप्रैल में इसका जो है अंतिम रिजल्ट, Final result उनचास हजार पाँच सौ अड़सठ वाली भर्ती का जारी कर दिया जाएगा। और अगले माह में बताया गया है कि अगले माह यानी कि अप्रैल और मई जून तक जो है, जून से पहले पहले इनको जो है ट्रेनिंग पर भेज दिया जाएगा उनचास हजार पाँच सौ अड़सठ वाले अभ्यर्थियों को। तो दोस्तों देखिए ये थी महत्वपूर्ण खबर, यानी कि सभी को जो है रिजल्ट का इंतजार है। तो मेरिट जो है इसकी फरवरी के अंतिम सप्ताह तक लगने वाली है, बहुत जल्द इसकी मेरिट आने वाली है। और ध्यान रखना दोस्तों, जिन बच्चों को आशा है कि मेरा नंबर इसमें आ जाए, क्योंकि ये सबको पता होता है, ठीक है, मेरिट कहाँ जाने वाली है आपको पता ही है, यूट्यूब पे आपने देखी होगी, है ना। तो उसके अनुसार देखिए अपनी फिजिकल की तैयारी रखिए, फिजिकल की तैयारी बंद मत कीजिए, फिजिकल अपना जो है मजबूत रखिए ताकि आपको फिजिकल में बाहर ना होना पड़े। और डॉक्यूमेंट्स भी अपने सारे कंप्लीट करा लीजिए, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन जो होगी वो बहुत जल्द रिजल्ट यानी कि मेरिट आने के बाद बहुत जल्द डॉक्यूमेंट्स परीक्षण आपका हो जाएगा। और देखिए इसके साथ साथ एक खबर और है, देखिए फिलहाल जो वर्तमान में चल रही है फायरमैन, जेल वार्डन और घुड़सवार की जो भर्ती चल रही है उसकी जो आवेदन तिथि बढ़ा दी गई है विभाग के द्वारा। देख लेते हैं आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ी। देखिए फायरमैन, जेल वार्डन, घुड़सवार पुलिस के पदों के लिए आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ा दी गई है। उल्लेखनीय है कि इन पदों, तीनों पदों के लिए बीती 18 जनवरी को आवेदन प्रक्रिया शुरू की थी। आवेदन की अंतिम तिथि 19 फरवरी निर्धारित की गई थी। पुलिस भर्ती बोर्ड की ओर से बताया गया है कि ऑनलाइन आवेदन में कुछ तकनीकी खामियों के चलते अभ्यर्थियों के आवेदन कर पाने में नाकाम करने की शिकायत थी। इसी को देखते हुए इन पदों के आवेदन के लिए अंतिम तिथि 19 फरवरी से बढ़ाकर 24 फरवरी कर दी गई है। तो देखिए जो जेल वार्डन, फायरमैन, घुड़सवार की जो आवेदन चल रहे हैं, इस पदों पर जो भर्ती चल रही है उसकी जो अंतिम तिथि थी 19 फरवरी थी, लेकिन विभाग ने इसकी अंतिम तिथि 19 फरवरी से बढ़ाकर 24 फरवरी कर दी है। तो इसमें जिन बच्चों ने, जिन अभ्यर्थियों ने इसमें आवेदन नहीं किया है तो वो आवेदन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों ये थी आज की खुशखबर। तो चलिए दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।